बिना पाओ बांदे दूद निकाल के आज पी के बताएंगे देखो भई गिलास देख लो सबसे पहले तो पूरी खाली है देखो दिख रही है ना खाली है ना चलो आराम से चैलेंज पूरा करना है हमें एक बार हो ट्राइ कर लेंगे लास्ट कितना दुद देगी और फिर पी लेंगे इसको सारे आचुके हैं तो अभी इन सब के साथ में इसका नाम हम राधिका के मदर फादर कोन है नमस्कार दोस्तो आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागात है हमारे फामस्योईस के एक और जवर्जस व्लोग में दोस्तो आज है संडे और आज हम करने वाले हैं Q&A जी हां दोस्तो आप लोग इतने सारे और प्यारे प्यारे सवाल पूछते हैं भई मज़ा आ जाता है चलो आज आप सभी लोगों के जवाब देते हैं इस वीडियो में शुरू करते हैं इस व्लोग को अगर आपको लोग पसंदा दा भाई लाइक शेयर करें और चलिए बढ़ते हैं पहले कोश्चन के उपर सबसे पहला कोश्चन हमसे पूछा है विरेन सिंग जी सिसो दिया ने यह हमसे पूछ रहे हैं गोपी जालर लाडो किस बूल की बच्चडिया है बहुत सारे लोगों तो पता होगा जिन लोगों नहीं पता है उनको मैं बता देता हूँ यहां पर आप देखो जै को भाई यह अपनी घृताओ जिन रूट हो प्यार जूट इसी बच्चडिया तो जो हमारा यहां पर आपने देखा ही ओंगा लाल ओला जो अपना नंदी इगिर नंदी उसकी चलो वह जहां आहिए आपका तीनों बश्रियां कौन से बूलकी थी आप चलिए बढ़ते हैं next question के उपर यह हम से पूच रहे हैं तेज सिंग जी पावार जैघोमाता भाई आपके फाहम पर सब्सक्राइश कों सी आई इieved थी बढ़िया सवाल वाई आपने तो मेरी याद ताजा कर दी बिल्कुल सबसे पहली बार हमारे फार्म पर आई थी महात्मा जियां दो सो और गंगा जमना उस समय पे बशडी आई थी और जो आपने लीला देखी ना जो बड़ी वाली लीला है वो महत्मा के नीचे आई थी मतलब वो छोटी सी बशडी थी महत्मा की आ बढ़ता है नेक्स कोश्चन के उपर यह हम से पूछ रहे हैं स्रिज गेमर्स भाई आप अपने फार्म पर थार पारकर नसल की गाएं लेकर आजाओ बहुत अच्छी है बहुत अच्छा दूद देती है बहुत शांत रहती है काफी सुन्दर है एक बार आप उसको अपने फा ऑफ़ाइं शांत नसल की गाएं रख पाएं ऐसा शेड़ बनाएंगे आप देखो सही दीरे दीरे अब लोग तो आई रहें पीछे की साइट करेंगे और ऐसा फाम हम तयार करेंगे जिसमें हम् एक-एक नसल की सारी गाएं रखे बढ़ाई अब देखना आप एसा करके दि यह बता भई ये सवार तो आपने वह को प्जा है हमने आज तक दहिखो हमने श對不起 कराई एक टो राधिका की और एक लिलिडी की बस और श्रम इससे सुव मैं आपको बताना चाहता हूँ जो बुल था ना वो हमारे आपर जो आपने लाल बुल देखा होगा ना जो लाल बुल आपने देखा था बस उसी से प्रेग्नेंट हुई है और यह जो रिजल्ट इतना जवर जसा है मुझे खुद को समझ में नहीं आ रहा है घर वालों को भी पी लाईए चलो बढ़ते हैं नेक्स कोश्चन के उपर यह हम से पूछ रहे हैं पाइल जी पाइल जी हम से पूछ रहे हैं आपकी गोंशाला पर यहां पर आपकी कितनी बीगा जमीन है प्लीज बताना और आपका पुरा विलेज ड्रोन से एक बार जरूर दिखाएंगे ब और रही बात यहां पर आपकी कितनी बीगा जमीन तो जहां पर अपना फार्म है यहां पर हमारे पास में 30 बीगा जमीन पर पीछे साइड और यह जो जगा देख रहे हैं यहां पर सम्तिंग 30 बीगा जमीन अभी हमारी यहां पर है और जिसमें से लगबग 5-6 बीगा तो हम next question के उपर यह question बहुत interesting पूछा है हमें महेंदर बाई गदवी ने यह हम से पूछ रहे हैं भाई राधिका के mother father कोन है बहुत interesting question है मुझे खुद को बता नहीं है कि राधिका के mother father कोन है क्योंकि जब हम राधिका को लेकर आये अच्ने-लोगों नहीं पता थे हमारी सारी गए आश्रम से लाए हुए है गुजरात के पास चोटिलस से आवलिया ठाकुर मंदिर से तो वहाँ से हमारे सारी गाए है और राधिका वहाँ पर बड़ी हो गए थी मतलब चार साल उसकी उमर हो गई थी और हीट पे नहीं आ रही थी तो गुरुजी ने फिर हमें राधिका को दे दिया और राधिका हमारे घर पर जैसे ही जाई दो तीन महीने के बाद में आपर हीट पे भी आ गई क्रोज भी हो गई और पहली बार उसने हमारे फार्म पर गोपाल को जनम दिया था गोपाल मेरे फ्रेंड के यहाँ पर अभी है मेरे दोस्त के यहाँ पर हमने ब्रीडिंग के लिए उस नंदी को आपर दे रखा है तो भाई वो जो बूल है ना उसको ला तो सकते हैं पर उसको यहाँ पर मेंटेन करना बहुत मुश्किल है क्योंकि उसको भी वहाँ पर आपने देखा होगा एक अलग शेड में रखते हैं अब यहाँ पर देखिए अरजुन बिल्कुल खुले में घूम रहा है अगर ऐसे अगर वो घूम पाई तो अब हम उसे यहाँ पर ला पाएंगे नहीं तो फिर उसके लिए पहले तो हमें विवस्ता करनी पड़ेगी फिर उसको लाएंगे और उसको बिल्कुल सिलेक्टिव नंदी हमें रखना पड़ेगा तो ऐसे कर पाण कर सकते हैं अभी राधीक अभी तक तो नहीं आई ए वहां से क्योड़ेगा तो हीट पर आई थी और क्रोश हो गई तो आप देखते हैं अरजून को क्या हूआ अरजून पीछे मार रहां आजून यह देखो बढ़ते हैं नेक्स कोश्चन के ऊपर यह हमसे पूछ रहे हैं लीलू राम जी यह हम से पूछ रहे हैं स्वन्ड कपिला का क्या नाम है तो हमने अभी तेक इस बश्री का नाम नहीं रखा यहां पे आप देखिए हमारी आनन भी यही पर यह और हमारे पीछे कौन को ने भई देखो जरास अरे लाड़ो मेरे पीछे खड़ी है और अच्छा लाड़ो तो पीछे चली गए अच्छा लाड़ो यह रही अपनी यह रही अपनी गोपी जूमर कहां पर गई है जूमर वहां पर चली गए यहां पर आप देखो सारे आ चुके हैं तो अभी इन सब के साथ में इसका नाम हम रखेंगे क्योंकि यह धन्तेरस ऐसका नाम हमने रखा है बिल्कोल यह देखें तो इसे लिए हमने इसका नाम रखा है लश्मी आपको कैसा लगा बहुत बहुत शेतान है आजाओ गोपी आजाओ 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 बस इसको ऐसे करो बस गोपी आजा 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 ये देखो भई तो दोस्तो आपको इसका नाम कैसा लगा भी जल्दी से कॉमेंट में कर बताना चलो भई अब बढ़ते हैं next question के उपर यह हम से पूछ रहे हैं भाई feed का formula बताओ आप पका कर देते हैं या भीगो कर ना तो हम पका कर देते हैं ना हम भीगो कर देते हैं क्योंकि हमारे आपर इसना maintain नहीं हो पता है गाएं जादा है तो इसलिए हम क्या करते हैं simple जो अपना गेहूं का दल्या रहता है और जो अपनी ख पकारते नहीं हैं क्योंकि उसमें बहुत जादा टाइम लगता है ठंद के टाईम पे आप कर सकते हो पकाने कगर आप सोच रहे हो थंद के टाइमपर कर सकते हो बहुत अच्या result मिलता है पर अभी हम यह नहीं करते हैं तो भाई फाहाद ने अपनको कोई question पूछा हम पूछ बंब कच्छा दूद्ध पीन है निकालके अब भी कैब भी चलो भाई इसी क्यों एने में अब भी ट्राय गथे देखो भाई चलो आ जाओ ह HC पीना पाओ वडार दोध निकालकि आज पीके के बताएंगे अचलो ये जमना है देख लो यह जमना हमें दूद देगी को नहीं देगी देखो बhero city glass देख लो ऐसी अठीक ने विलिए तो पूरी खाली है देखो देख रही है ना खाली है ना चलो जमना जमना चलो जमना आराम से आराम से चलेंज पुरा करना है अमें पारे जमना बिटा थोड़ा सा थोड़ा सा देको इतना सा दूद आया है थोड़ा सा ओगर करेंगे चलो अब अब दूसरी गाएं के नीचे है महात्मा महात्मा देगी महात्मा नहीं देगी, महात्मा प्रेगनेंट है, चलो, इधर आते हैं, और बाकी गाएं बेठी है, कौन दे सकती है, कौन दे सकती है, हमें हमारी सबसे प्यारी कपिला के पास आ जाओ, यार, यार, यह अपनी जालर है, यह भी नहीं देगी, आज लगता है, अपने नसीब में दूथ यही नहीं, क्योंकि इनका टाइम ही नहीं है, अपनी गलट टाइम पर ट्राए कर रहे हैं, देखो, मुझे है ना, सबसे जादा विश्वास कौन सी गाएं पर है, वो है जमना के उपर, और जमना है ना, बहुत सही है, और एक बच्ड़ी इदर आजाओ, चलो, या तो फिर हाती है, हाती भी दे सकती है, पर चलो, इदर आओ, आपको फिर बताता हूं, अपनी मोहीनी देदेगी यार, इतना दूतो, आजाओ, मोहीनी, वो गई, वो भी देगी, सिता, सिता भी नी देगी, इन गाम से मुझे डल लगता है, क्योंकि बड़ी गाएं हैं, तो कुछ कह नहीं सकते, अब इसका ठाए करके देख लेते हैं, जीत आगई है, जीत कभी देदे, जीत, आजाओ, लुक जाओ, थोड़ा सा दूत चाहिए हमें, जीत, आजाओ, नहीं देगी, नहीं देगी, तो हम एक काम करते हैं, देखो, जिस गाएं इतना दूत दिया है, उसी के पास चलते हैं, मैं आता हूँ उदर से, हाती तो बच्चा देने वाली है, नहीं तो हाती दूत पिला देती है, यार, सही में, आती है न, दूसरे बच्चडे को भी दूत पिला देती है, चलो, भाई, परान भाई, आपने बहुत ही खतरनाक चेलेंज दे दिया हमें, और बहुत टेंशन होरी मुझे भी, क्योंकि बहुत प्यार से दूत निकालना पड़ता है, देखो, अभी क्या है, अभी दूत थोड़ा सा मुश्किल है, पर फिर ठीक है, आजा, थोड़ा सा, जमना, थोड़ा सा, प्लीज, पूरा करने दो हमें, थोड़ा सा, थोड़ा सा, प्लीज, प्लीज, जमना, आजा, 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 चलो, भाई, एक बा फिर पी लेंगे इसको, है ना, लास्ट, एक बार अगर जमना इसको देख लो एक बार, अगर ये अब दे देगी तो पी लेंगे, बस, चलो भई, अब देखते हैं, पी गए, चलो भई, दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी, कॉमेंट करके बताएगा, और जिन भाईयो के जवाब रहेगा भई, अगली वीडियो में जरूर देंगे, आपके जवाब भी, और आप ऐसे, मुझसे चेलेंज भी करा सकते हैं, भई, फार्म के अंदर बहुत मज़े आते हैं, दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, लाइक शेयर कर देना, और मैं मिलता हमारे गले व्लोग में तब तक के लिए, जय हिंद, बंदे मात रहूं